हेलो बच्चों, welcome to our channel electric physics by VK Garg. इस video में हम लोग देखेंगे question number 76 to 100, 76 to 100 questions के solutions from chapter wave optics from a very popular book NCERT at your fingertips by the publication MTG। पहले तीन पार्ट आप देख चुके होंगे जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 टू 75 डिस्कस किए थे, बट आप आज हम फोर्थ पार्ट डिस्कस करके इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। और नेक्स्ट चैप्टर कौन से की आप वीडियो सॉल्यूशन चाहते हैं तो वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो let us start the discussion of question number 76। क्या कहता है बच्चों question number 76? A telescope is used to revolve, sorry, resolve two stars separated by, आपको देखिए एंगुलर रेजोल्यूशन दी गई है। If the wavelength of light used is 5460 angstrom, what should be the aperture of objective of telescope? Aperture क्या होना चाहिए? तो बच्चों रेजोल्यूशन पावर, रिजॉल्विंग पावर और ये रेजोल्यूशन लिमिट डेल्टा थीटा, ये दोनों इनवर्स होते हैं। तो डेल्टा थीटा क्या होता है बच्चों? 1.22 lambda by A, where A is the diameter of the lens और अपर्चर ऑफ द लेंस, दोनों एक ही बात है। तो अपर्चर पूछा है, that means we have to calculate this diameter A। तो ये किसके बराबर होगा? 1.22। लैम्डा कितना दिया है बच्चों? 5460 into ten raise to power minus ten divide by angle कितना दिया गया है? रेडियन में ही दिया है बच्चों। अगर ये डिग्री में होता, जो इससे लास्ट वीडियो में आपने देखा था एंगल डिग्री में दे रखा था, बार बार हमें रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ रहा था, तो यहां पर एंगल बाय डिफॉल्ट ही रेडियन में दिया है, तो हमें यहां कन्वर्जन की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम यहां पर एंगल पुट कर देंगे। अब अगर आप इसे गौर से देखें तो ये लिखा जा सकता है 1.22 into 5.4 into ten raise to power minus seven divide by, यहां पर हमने क्या कर दिया बेटा, 5.4 लिख लिया, 4.6 into ten raise to power minus six. Further ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा, यहां पर अगर आप देखें तो ये 0.5 बनेगा, ये 0.6। मैं आपको सभी वीडियो में ये बताता हूं कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आप ऑप्शन को देखें, ऑप्शन थोड़ी दूर दूर है तो थोड़ा सा आप अप्रोक्सीमेशन यूज कर सकते हैं। तो यहां पर आप इसका डबल कर देंगे 2.44 into zero point six into ten raise to power minus one. आप इसे मल्टीप्लाई करिए बच्चों, ये आ रहा है 1.44 into ten raise to power minus one, तो हमारे पास आंसर क्या बनेगा? A option. Getting my point? तो इस तरीके से आप थोड़ा सा कैलकुलेशन को एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि पेपर में कैलकुलेटर अलाउड नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर 77, ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर 77, diameter of pupil of human eye is about 2 mm. Human eye is most sensitive to wavelength this, the limit of resolution. ये मैंने क्लास में भी कराया है, बहुत बार कराया है कि जो ह्यूमन आई है इसका डायमीटर बहुत छोटा है और बहुत दूर से हम चीजों को देखते हैं, तो इसके ऊपर भी ये टेलीस्कोप का फॉर्मूला ही लगता है। तो लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन पूछी गई है, दैट मींस ये थीटा पूछा गया है बेटा 1.22, ये हमारे पास क्या आएगी wavelength triple five nanometre divide by diameter क्या है two into ten raise to power minus three. अब ये किसमें आएगा बच्चों, देखिए जो मैं लास्ट क्वेश्चन में कह रहा था कि उसमें रेडियन डायरेक्टली गिवन था तो हमें कन्वर्जन की जरूरत नहीं पड़ी, बट यहां पर पड़ेगी। ये किसमें आएगा थीटा, रेडियन में। पूछा किसमें है, मिनट में। मिनट मतलब एक मिनट का मतलब क्या होता है, one by sixty degree. One by sixty degree को हम क्या बोलते हैं, वन मिनट। तो पहले आपको इसमें इसको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, डिग्री में। डिग्री में कैसे कन्वर्ट करेंगे, रेडियन को हटा दो, यहां क्या आ जाएगा पाई बाय, सॉरी डिग्री में कन्वर्ट करना था बेटा रेडियन को, तो 180 डिग्री बाय पाई रेडियन। तो ये रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट कर दिया। अब आपको इसको किसमें कन्वर्ट करना था, मिनट में। तो एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट होते हैं। अब ये हमारे पास पूरी की पूरी कैलकुलेशन बची है, किसमें बची है, मिनट में। अब आपको इसे सॉल्व करना था। अब यहां पर अगर आप देखें तो ये कैलकुलेशन जरूर आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है, ये कैलकुलेशन जरूर आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है बच्चों। इसके लिए तो आपको कैलकुलेटर ही थोड़ा सा यूज करना पड़ेगा, नहीं तो आप इसको भी अप्रोक्सीमेशन में ले जा सकते हैं। कैसे ले जा सकते हैं, इसको आप 500 कर लो, थोड़ा छोटा हो गया, इसको आप बड़ा कर लो, 1.3 हो गया। फिर ये 90 और 60 इनको तो आप मल्टीप्लाई कर ही लेंगे। तब ये आपके पास क्या है, थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि भाई मेरे पास अप्रोक्सीमेट आंसर आ जाएगा। क्लियर है बच्चों? तो इस तरीके से आप कैलकुलेशन करके देख सकते हैं। बट मेन पॉइंट यहां पर इस क्वेश्चन में क्या था कि ये मिनट में दिया है, पहले ये रेडियन में आता है, फिर डिग्री में कन्वर्ट करना है और फिर इसको मिनट में कन्वर्ट करना है। Moving toward next question, question number 78. The two points separated by distance 0.1 mm can just be inspected In microscope when light of wavelength is used, if light of wavelength this is used, the limit of resolution will be. अभी तो इसने कहा जस्ट रिजॉल्व, यानी कि ये पहले केस में लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन है, तो लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन मतलब minimum distance that can be separated out. तो डेल्टा डी किसके प्रोपोर्शनल होता है बच्चों? वेवलेंथ के। तो दूसरे केस में लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन क्या होगी? डिवाइड बाय पहले केस में तो जो थी, दूसरे केस में वेवलेंथ डिवाइड बाय पहले केस में, बाकी सब तो सेम है बच्चों। तो यहां पर क्या आएगा? दूसरे केस में वेवलेंथ है फोर, आ, 4800, पहले केस में है 6000। एंगस्ट्रॉम से एंगस्ट्रॉम निपट जाएगा। अगर आप देखें तो फोर, यहां आ जाएगा 4.8, यहां आ जाएगा 6। जब आप इसे कट करेंगे तो ये हमारे पास क्या बचेगा? 0.8। अब ये D2 into delta D1 है। D1 कितना था बेटा? D1 कितना था? 0.1 mm। D1 कितना था? 0.1 mm। तो ये कितना बचेगा? 0.08 mm। कितना बचेगा बच्चों? 0.08 mm। अब अगर आप देखें 79, two towers on the top of two hills are 40 kilometre apart. ये क्वेश्चन खतरनाक, ज्यादातर बच्चे 99% बच्चों को समझ नहीं आता क्या कर। बहुत सारे बच्चे डाउट पूछने आते हैं, मुझे पूरा यकीन है कि आपका भी ये डाउट होगा, समझ ही नहीं आया करना क्या है इसमें। सबसे बड़ी दिक्कत यही है। तो समझिए क्या दिया है पहले वो देखिए। कहता है two towers on the top of two hills, दो टावर हैं T one T two on the top of two hills, line joining them passes 50 metre above another hill. बीच में यहां पर कोई हिल है, बीच में यहां पर क्या थी, एक हिल। कहता है जो इनको लाइन ज्वाइन कर रही है वो हिल से 50 मीटर के ऊपर से पास कर रही है। डिस्टेंस कितना है? 40 kilometre, which is half way, यानी कि ये डिस्टेंस कितना है? 20 kilometre. The longest wavelength of radio wave which can be sent between the two tower without appreciable diffraction effect. गौर से देखिए, without appreciable diffraction effect. गौर से देखेंगे बेटा, यहां से जो वेव गई बेटा ये बेंड हो रही होगी, डिफ्रैक्शन हो रही होगी बेटा यहां से। अगर ये कह रहा है कि विदाउट मच डिफ्रैक्शन इफेक्ट, तो ये लाइट इतनी नहीं बेंड होनी चाहिए कि भाई ये इस हिल के साथ टकरा के यहां पर एनर्जी लॉस कर दे। ये लाइट यहां से निकल जाए और इस टावर के पास पहुंच जाए। पहला आप इस तरीके से सोच सकते हैं। दूसरा आप क्या सोच सकते हैं कि यहां से एक हमारे पास वेव गई, क्या सोच सकते हैं, वेव गई यहां से, क्योंकि यहां पर हमें, हमारे पास एक ओपनिंग टाइप ये बन गया, तो यहां से अब ये डिफ्रैक्ट होनी शुरू हो जाएगी। डिफ्रैक्ट होगी तो एक मार्जिनल डिफ्रैक्शन इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। दोनों थॉट प्रोसेस अपनी अपनी जगह पर सेट है। तो करना क्या है, करना सिंपली ये था कि अगर हम चाहते हैं कि ज्यादा डिफ्रैक्शन ना हो तो डिफ्रैक्शन पैटर्न कहां पर इग्नोर किया जा सकता है, it can be ignored up to Fresnel distance. तो यहां पर कंसेप्ट क्या लगना था, फ्रेस्नेल डिस्टेंस का। तो यहां पर अब ये हमारे पास किसकी तरह काम करेगा, ए की तरह, अपर्चर, कि भाई मच डिफ्रैक्शन अगर हमें रोकनी है तो ये अपर्चर की तरह काम करेगा। ये हो गया 50 इंटू 50, वेवलेंथ हमें फाइंड करनी है। फ्रेस्नेल डिस्टेंस क्या है कि जब तक वो टावर 2 तक नहीं पहुंचेगी वो हमारे पास क्या हो जाएगा, फ्रेस्नेल डिस्टेंस हो जाएगा। कितना है, 20 किलोमीटर। तो लैम्डा क्या आएगा बच्चों, 50 into fifty divide by 20 into ten raise to power three. है ना अजीब सा केस भाई, क्या लग रहा है, क्या सोचा और क्या लग रहा है, बिल्कुल अजीबो गरीब केस है। इसमें लग रहा है फ्रेस्नेल डिस्टेंस। आप जो भी कंपटीशन की बुक्स हैं जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए हैं उसमें भी फ्रेस्नेल डिस्टेंस के 3 क्वेश्चन नहीं मिलते, बट फिंगर टिप्स ने दे रखे हैं। इस एंगुलर रेजोल्यूशन के ऊपर जो पार्ट 3 के लास्ट वाले क्वेश्चन थे और पार्ट 4 के स्टार्टिंग वाले हैं, इसके ऊपर भी ज्यादा क्वेश्चन नहीं मिलते, बट यहां दे रखे। इसी वजह से ये बुक बच्चों की फेवरेट हो जाती है, क्योंकि इसने उन टॉपिक्स के ऊपर भी क्वेश्चन दिए हैं जो बाकी बुक्स में थोड़े लेस कवर्ड टॉपिक्स हैं। ठीक बात, जो सब जगह कवर्ड है वो तो बच्चे कर ही लेते हैं, जो लेस कवर्ड टॉपिक है उसके ऊपर भी एम्पल अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए। तो आई होप बेटा अभी तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, अगर नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Question number 80, light of wavelength is incident on aperture of size this, distance up to which light can travel such that it spread is less than size of aperture. सीधा सीधा क्या पूछ लिया, फ्रेस्नेल डिस्टेंस। भाई सीधा ही बोल देता फ्रेस्नेल डिस्टेंस बता दो। अपर्चर साइज क्या है, 2 mm, तो ये क्या बन गया, 2 into ten raise to power minus three का स्क्वायर। वेवलेंथ क्या है, 600 नैनोमीटर, तो क्या बचेगा बच्चों, 4 into ten raise to power minus six, six into ten raise to power minus seven, forty by six, twenty by three, आप लिख सकते हैं 6.67। ओके बच्चों, question number 81, for what distance is ray optics is good approximation. वो भी कौन सा डिस्टेंस होता है, फ्रेस्नेल डिस्टेंस। अपर्चर साइज कितना है, 4 mm, वेवलेंथ कितनी है, 500 नैनोमीटर।
16 into ten raise to power minus six, five into ten raise to power minus seven, one sixty by five कितना आ गया बच्चों? 32 मीटर। ओके बच्चों, चलिए अब देखते हैं question number 82। The human eye has an approximate angular resolution. Angular resolution के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आ गया। Typical photo printer prints minimum 300 DPI, यानी कि डॉट्स पर इंच, एक इंच में यानी कि 2.454 सेंटीमीटर में कितने डॉट्स हैं? 300 डॉट्स। तो डिस्टेंस बिटवीन टू डॉट्स कितना होगा? 2.54 centimetre divide by 300। Distance between two dots. At what minimum distance Z should the printer page be held so that one dot one does not see the individual dot? कहता है at one minimum distance should be printer so that one does not see the individual. अगर वो इससे पास रखेगा तो रेजोल्यूशन रेंज में आ गया, तो वो उन दोनों डॉट को अलग-अलग कर पाएगा, बट उससे ज्यादा थोड़ी सी दूर रख देंगे तो वो उन दोनों को रिजॉल्व नहीं कर पाएगा। तो डेल्टा डी बेटा रिजॉल्विंग पावर कितनी थी, ये दी हुई है, एंगुलर रेजोल्यूशन दिया गया है। एंगुलर रेजोल्यूशन कितना है बच्चों? जब ये हमारे पास फाइव होगा तो ये डिस्टेंस ये नहीं देख पाएगा। तो हम उसी डिस्टेंस को चेक करते हैं कि मैक्सिमम कहां तक ये देख सकता है, उससे हल्का सा भी ज्यादा होगा तो वो दो डॉट को अलग-अलग नहीं देख पाएगा। तो क्या होगा बच्चों यहां पर, अब आप देख सकते हैं क्योंकि angle, as angle is very small तो we can use L is equal to R theta. तो यहां पर बच्चों क्या बन रहा है, small d is equal to capital D into phi. This becomes L arc length, this becomes radius and this becomes angle. Okay बच्चों, तो डेल्टा डी कितना है, 2.54 centimetre divide by 300। Capital D phi कितना है, 5.8 into ten raise to power minus four. Okay बच्चों, तो कैपिटल डी कितना आ गया, अगर आप ध्यान से देखें तो ये बन रहा है 2.54 into ten raise to power four divide by 300 into 5.8, यही बन रहा है बच्चों। अब इसको आप फिर से देखिए, वही बात होगी, कैलकुलेटर वाली बात है, थोड़ा बहुत तो यूज यहां पर करना ही पड़ेगा। बट अगर आप देखें तो अप्रोक्सीमेशन से इसे मैं थोड़ा सा सॉल्व कर सकता हूं। देखिए ये बन गया हमारे पास 0.8 इंटू फोर, जहां आप लिख सकते हैं 5। अब अगर आप देखें 5.8 से इसे डिवाइड करने जाएंगे तो क्या बनेगा, अगर ये हमारे पास 0.585 है और ये 0.6 होता तो ये टेन रेज टू पावर 1 बच जाता, जहां आप लिख सकते हैं ये 85 होता और ये नियरली 6 होता तो ये किसके बराबर होता बेटा, 1।
चौबीस, फोर्टीन के अराउंड ये हमारे पास आना चाहिए था, फोर्टीन के अराउंड आना चाहिए था, क्योंकि नीचे वाली टर्म छोटी है तो ये फोर्टीन से थोड़ा सा ज्यादा, तो आप क्या आंसर मार्क कर सकते हैं, ए ऑप्शन। इसी तरीके से आपको कंपटीशन में सॉल्व करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 83, यहां तक जो क्वेश्चन थे वो इंस्ट्रूमेंट के ऊपर बेस्ड थे, रिजॉल्विंग पावर के ऊपर बेस्ड थे, या फिर हमारे पास फ्रेस्नेल डिस्टेंस के ऊपर बेस्ड थे। इसके बाद जो क्वेश्चन हमारे पास है बच्चों, that are based on polarization. Polarization आपको पता है तीन मेथड से की जा सकती है, बाय जो हमारे पास होता है एक फिल्टर में से पास करके, जिसको हम पोलराइजर एनालाइजर कहते हैं, सिलेक्टिव अब्जॉर्प्शन इसे कहा जाता है। फिर हमारे पास होती है रिफ्लेक्शन से, मैल्यूस लॉ जिस सॉरी ब्रूस्टर लॉ, जिसमें हम पढ़ते हैं कि एंगल ऑफ पोलराइजेशन पे फॉल करेगा तो जो रिफ्लेक्टेड रे है वो प्लेन पोलराइज्ड होगी, रिफ्लेक्टेड रे पार्शियली पोलराइज्ड होगी, रिफ्लेक्टेड एंड रिफ्लेक्टेड के बीच में एंगल 90 डिग्री होगा। थर्ड होता है स्कैटरिंग, जिसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ थ्योरेटिकल कंसेप्ट है कि जिस डायरेक्शन में लाइट ट्रेवल कर रही है, स्कैटर होने के बाद उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो लाइट जाती है वो प्लेन पोलराइज्ड होती है। तो पोलराइजेशन के ऊपर, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। लेट अस सी कैसे कैसे क्वेश्चन है, मैल्यूस लॉ, ब्रिस्टर्स लॉ और बाय स्कैटरिंग। मेन ये तीन है, स्कैटरिंग सिर्फ थ्योरेटिकल है, बाकी दोनों के ऊपर यहां पर न्यूमेरिकल दिए गए हैं। उम्मीद है कि आपको इनकी थ्योरी आती होगी। लेट्स स्टार्ट. और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें बेटा, अपने मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर करें जिनको भी फिंगर टिप्स की जरूरत है कंपटीशन के लिए, और जो भी ये चाहते हैं कि भाई कंपटीशन के लिए मुझे बेसिक फिजिक्स के ऑलमोस्ट जो टॉपिक्स हैं उन सब के ऊपर क्वेश्चंस मैं प्रैक्टिस कर लूं। तो बहुत ही जल्द आपने देखा है वीडियो में हम और कोई बात नहीं करते हैं, फटाफट डिस्कशन करते हैं आपके लिए। आपके कंपटीशन का हर एक मिनट इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से और कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं, कुछ नहीं है, फटाफट से हम फट सभी के सभी वीडियो सोल्यूशन आपको दे रहे हैं। आपकी रिक्वेस्ट पे ही WAVE OPTICS इतनी जल्दी फटाफट में इस वीक में कंप्लीट किया है, तो हम भी यही चाहते हैं कि आप मैक्सिमम दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और आप भी इसे देखकर बेनिफिट उठाएं। Question number 83, transverse nature of light was confirmed by the phenomena of reflection, diffraction and dispersion are shown by transverse as well as a longitudinal, but polarization is shown by only transverse. तो ट्रांसवर्स नेचर किसने कंफर्म किया? पोलराइजेशन ने। 84 ये शुरू हो गया है मैल्यूस लॉ के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस बेटा। क्या कह रहा है हमारे पास? If the angle between pass axis of polarizer and analyzer, यहां पर मैंने अक्सर बच्चों को देखा है थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं कि भाई ये पोलराइजर एनालाइजर, सर इसने कहा तो है नहीं कि अनपोलराइज्ड लाइट आ रही है, जब ये दोनों लगे हैं तो बाय डिफॉल्ट हम ये मान के चलते हैं कि जो लाइट इंसिडेंस होगी वो हमारे पास क्या होगी, प्लेन पोलराइज्ड लाइट होगी बेटा। क्यों? क्योंकि तभी हम दो यूज करेंगे अगर हमारे पास प्लेन पोलराइज्ड लाइट होगी। अगर सिर्फ पोलराइज्ड लाइट होगी तो एक से ही काम चल जाएगा। ओके, अब अगर आप ध्यान से देखें, कहते हैं दोनों के बीच में जो पास एक्सेस है उसके बीच में एंगल है 45। तो यहां पर जो लाइट आई होगी ये क्या होगी, I. The ratio of intensities of original light and the transmitted. Original light है मान लेते हैं आई इंटेंसिटी की, पहले पोलराइजर में से पास करने के बाद इंटेंसिटी सीधी सीधी क्या हो जाती है, आई नॉट बाई टू। हम इसको क्या मान रहे हैं, अनपोलराइज्ड लाइट। ये हो गई पोलराइज्ड लाइट। जब अब दूसरे एनल, सॉरी दूसरे पोलराइड यानी कि एनालाइजर में से पास करेगी तो मैल्यूस लॉ कहता है कि यहां पर जो इंटेंसिटी होगी वो क्या होती है, I by two cos square theta. Theta is the angle between the path axis. ये फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं इसलिए मैं आपको साथ में थ्योरी भी एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो इन दोनों के बीच में जो पास एक्सेस है उसके बीच में जो एंगल है थीटा, उसके कॉस के डायरेक्ट स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। तो अब हमें एंगल कितना दिया गया है बेटा पास एक्सेस के बीच में, 45। तो ये हो गया I by two cos square 45। Cos square 45, cos 45 होता है वन बाई रूट टू का स्क्वायर हो गया वन बाई टू। तो ये बेटा हमारे पास क्या बन गया, I by four. Getting my point? तो ये होता है बच्चों, क्या नाम है इसका, Malus law. Okay, 85th question, a Polaroid is being used as an analyzer of a plane polarized light. अब देखिए, अब एक ही यूज कर रहे हैं हम लोग एनालाइजर, कौन सी लाइट आ रही है, plane polarized light. One complete rotation of the crystal, the maximum intensity will be observed. अगर आप ध्यान से देखें, एक plane polarized light, sorry polaroid is being used an analyzer of plane polarized light. If one of the complete rotation, क्या होगा वन कंप्लीट रोटेशन में बेटा, cos square theta, cos square theta की वैल्यू कितनी बार रिपीट करेगी? कॉस स्क्वायर थीटा का ग्राफ सबको मालूम होगा, इस तरीके से आप कह सकते हैं बेटा, ठीक बात। अगर हमने इस पॉइंट को इनसाइड पॉइंट ले लिया जीरो प्लस, तो ये वाला हमारे पास इंक्लूडेड होगा। तो इस पॉइंट से हम शुरू करेंगे तो मैक्सिमम वैल्यू एक बार यहां आएगी, एक बार यहां आएगी। तो कितनी बार रिपीट करता है एक ही वैल्यू को, दो बार। तो मैक्सिमम इंटेंसिटी कितनी बार रिपीट करता है, दो बार। मैक्सिमम के अलावा पूछी होती ये वाली इंटेंसिटी कितनी बार रिपीट कर दी, चार बार। मैक्सिमम के अलावा पूछी होती तो कितनी बार रिपीट कर रहा था, चार बार। बात समझ रहे हैं? तो इस बात का ध्यान रखना है, मैक्सिमम इंटेंसिटी ट्वाइस।
Question number 86, if theta is the polarizing angle for two optical medium whose critical angles, critical angle क्या होता है किसी भी मीडियम के लिए? साइन सी वन होता है one by mu one, by default हम यही लेके चलते हैं जब तक हमें दोनों साइड के मीडियम ना दिए हो तो एक मीडियम हम क्या मानते हैं, एयर। तो ये ये कौन से एंगल है, क्रिटिकल एंगल्स। पोलराइजिंग एंगल क्या होता है, tan theta, it can be mu two by mu one. Standard क्या होता है, mu two by mu one, but ये mu one by mu two भी हो सकता है क्योंकि हमें ये नहीं दिया कि इंसिडेंट रे कौन से मीडियम में। पहले हम इसको देख लेते हैं, ये मैच नहीं करेगा तो रिवर्स कर लेंगे। तो mu two by mu one, इन दोनों से अगर आप ध्यान से देखें तो क्या हो जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो ये आएगा sine C one by sine C two. क्या ये कहीं मैच करता है? यस, मैच कर रहा है। क्या इसके अलावा जो दूसरा पॉसिबल आंसर था वो क्या हो सकता है, sine C two divide by sine C one, क्या वो भी ऑप्शन में अवेलेबल है? नहीं है, वैसा दिया ही नहीं गया है, क्योंकि ये भी एक हमारे पास पॉसिबिलिटी बनती थी। अगर ये दोनों ऑप्शन में होते तो ये क्वेश्चन कंपटीशन में आ जाए तो वो चैलेंज हो जाएगा, क्योंकि हमें क्लियरली दिया नहीं है कि कौन से में मीडियम में लाइट ट्रेवल कर रही है। तो इसने एक ही दिया है तो कोई चैलेंज वाला सीन ही यहां पर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 87 बच्चों, अनपोलराइज्ड लाइट ऑफ इंटेंसिटी, अब मेंशन किया गया है clearly, unpolarized light of intensity passes through three polarizers such that transmission axis of first and third is crossed. गौर से देखिए, पहले का ट्रांसमिशन एक्सिस है ये वाला, तो दूसरे का क्या है ये, ये कितने एंगल पे है पहले के साथ? क्रॉस का मतलब 90 डिग्री। क्रॉस का मतलब क्या होता है बच्चों? क्रॉस का मतलब होता है 90 डिग्री। 1 और 3 में 90 डिग्री है। If intensity emerging is 2, भाई जो इंसिडेंट थी वो 32, जो इमर्ज कर रही है वो 2। What is the angle of transmission axis between first two polarizer? अब एक बीच में और पोलराइजर लगा दिया बेटा, एक बीच में और पोलराइजर इंसर्ट कर देते हैं। इसका जो पोलराइजिंग एंगल है, एक्सिस है, मान लो वो पहले के साथ कितना एंगल बना रहा है, थीटा, तो दूसरे के साथ क्या बना रहा होगा, 90 माइनस थीटा। तो पहले के साथ मान लो यहां से लाइट आई आई, तो यहां क्या होगी, अनपोलराइज्ड लाइट जब एक पोलराइजर में से पास करती है तो इंटेंसिटी हो जाती है आई बाई टू। अब जे पोलराइज्ड लाइट पोलराइजर में से जब पोलराइड में से पास करती है तो इंटेंसिटी हो जाती है I by two cos square theta.
थीटा इन दोनों के पास एक्सिस के बीच का एंगल। अब यही लाइट फिर से पास करेगी तो अब एंगल क्या है बच्चों, अब एंगल क्या है, इस पास एक्सिस, इस पास एक्सिस और इस पास एक्सिस में 90 माइनस थीटा। तो अब ये किसके बराबर होगा, cos square 90 minus theta. ये बात समझ में आई। अब आई कितनी है 32 और ये टोटल कितनी है 2, तो ये आ गया 32 बाई 2, ये आ गया कॉस स्क्वायर थीटा और cos 90 minus theta sine square theta. तो ये क्या बच गया बच्चों, ये बच गया 16, उधर जाके 8। यहां पर मैं थोड़ा सा इसे एडजस्ट करता हूं, 2 cos theta sine theta divide by 2 का स्क्वायर लिख सकता हूं। यहां ये क्या हो गया 1 बाय एट, यहां ये क्या हो गया है 1 by eight. 2 sine theta cos theta क्या होता है, साइन 2 थीटा। ये क्या बच गया बच्चों, साइन 2 थीटा का स्क्वायर। ये क्या बच गया बच्चों 4, ये 8, ये कट गया बेटा, ये क्या बचा 1 बाय टू। अब अगर हम देखें तो रूट कर दीजिए बेटा, साइन 2 थीटा क्या आ गया 1 बाय रूट टू, ये क्या बच गया था बेटा हमारे पास 2, तो 2 थीटा कितना आ गया बच्चों 45 डिग्री। थीटा कितना आ रहा है 22.5 डिग्री। सम टाइम बच्चे इसका आंसर देख के सी सॉल्व ही नहीं करते, यार 22.5 की वैल्यू तो पता नहीं कहां से सॉल्व करेंगे इसको, जरूरत ही नहीं है, जरूरत पड़ी नहीं पड़ी। थीटा 2 थीटा 45 है तो थीटा 22.5 हो गया बच्चों। Getting my point? Moving toward question number 88, light from sodium lamp is made to pass through two polaroids placed one after the other in the path of light, taking the intensity of incident light is as 100%. अगर ये आई नॉट 100% है, पहले पोलराइड में से पास करके आई नॉट बाई टू, दूसरे में से पास करके I naught by two cos square theta. अब कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू कहां से कहां वेरी करती है, इसकी वैल्यू वेरी करती है 0 टू 1। तो इसका मतलब इस इंटेंसिटी की वैल्यू कहां से कहां वेरी करेगी, आई नॉट बाय टू से, सॉरी 0 से आई नॉट बाय टू तक। तो अब इसने क्या पूछा है, कहता अगर ये 100% है तो ये कितनी होगी, 0 से 50%। तो इंटेंसिटी ऑफ आउटकमिंग लाइट क्या हो जाएगी, 0 to 50%। Question number 89, from Brewster's law except for polishing metallic surfaces the polarizing angle क्या होता है। अगर आप ध्यान से देखें ब्रूस्टर लॉ के लिए जो पोलराइजिंग एंगल होता है जिसे हम लिखते हैं tan थीटा पी, वो किसके बराबर होता है, mu two by mu one. By default हम क्या लिखते हैं, 1 बाय म्यू।
भाई जो म्यू टू है, सॉरी वन बाय म्यू नहीं, म्यू लिखते हैं, क्योंकि जो फर्स्ट मीडियम है वो बाय डिफॉल्ट एयर ले लिया जाता है। अब म्यू जो होता है वो वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। वैसे तो ये क्या होता है, Cauchy's formula A plus B lambda by lambda square, तो लैम्डा के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो क्या होगा, polarising angle depends on wavelength, yes, but colour के ऊपर भी डिपेंड करता है, यस। हर एक कलर की अलग-अलग वेवलेंथ होती है बेटा, हर एक कलर की अलग-अलग वेवलेंथ होती है। तो कहते हैं depend on wavelength and is different for different colour, yes. Red के लिए अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग होगा, ब्लू के लिए अलग होगा, तो थीटा पी भी सबके लिए अलग-अलग होगा। ओके बच्चों, moving toward question number 90, in case of linearly polarised light magnitude of electric field vector, वैसे तो इसको बोलना चाहिए था direction of electric field vector, magnitude का क्या मतलब बना, डायरेक्शन, ये प्रोपेगेशन है, क्योंकि ये ट्रांसवर्स लाइट है बेटा, तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है it is perpendicular to the direction of a propagation, is parallel to direction of propagation, increase linearly with time, does not change with time, varies periodically. अच्छा, मैग्नीट्यूड की बात कर रहा है, अब समझ में आई क्यों कह रहा था, डायरेक्शन होती तो सिर्फ perpendicularly, magnitude it varies with time, sinusoidal function होता है E naught sine omega t minus k x, तो जो मैग्नीट्यूड है वो पीरियोडिकली टाइम के साथ वेरी करता है। क्वेश्चन नंबर 91 बच्चों क्या कह रहा है, गौर से देखिए। इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको फिर से याद दिला दूं बच्चों, अगर अभी तक आपने video को लाइक नहीं किया है तो जरूर लाइक करें और अपने मैक्सिमम दोस्तों के साथ शेयर करें जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो कंपटीशन नीट हो, चाहे वो कंपटीशन CUET हो जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी का एग्जाम हो, दोनों के लिए ही अगर आप फिजिक्स की तैयारी कर रहे हैं, फिजिक्स को प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो MTG fingertips एक बहुत ही अच्छी बुक है, लिमिटेड क्वेश्चन में ऑलमोस्ट चैप्टर के सभी कंसेप्ट ये कवर करती है। तो अगर आप उस बुक को सॉल्व कर रहे हैं और आपको हेल्प की जरूरत है तो video जरूर देखें और अपने दोस्तों की भी हेल्प जरूर करें। Question number 91, unpolarized light of intensity I is incident on a system of two polarizer A followed by B. The intensity emerged light is I by 2. गौर से देखिए, अनपोलराइज्ड लाइट फॉल करती है जिसकी इंटेंसिटी है I, पहले में से पास करके इंटेंसिटी हो गई I by 2, अब इमरजेंट लाइट की इंटेंसिटी भी आई बाय क्या है, क्या होती है इमरजेंट लाइट की intensity? I by two cos square theta. But ये कितनी दी है बेटा? आई बाय टू। इसका मतलब थीटा क्या है? जीरो। यानी कि ये दोनों के जो पास एक्सेस हैं वो क्या है बेटा? पैरेलल। दोनों के पास एक्सेस क्या है? पैरेलल है। पहली बात समझ में आई। A third polarizer, a third polarizer is placed, a third polarizer यहां पर लिखा हुआ है, placed between A and B. The intensity is reduced to I by three. The angle between polarizer A and C is theta. ये A था, ये B था, बीच में लगा दिया एक थर्ड पोलराइजर। देखिए फिर से वही लगना है, बीच में लगा दिया थर्ड पोलराइजर। अब ये हमारे पास क्या कह रहा है, इमरजेंट लाइट की इंटेंसिटी क्या है? आई बाई थ्री। अब अगर ये दोनों पास एक्सिस पैरेलल थे, एंगल थीटा था, अब इसका पास एक्सिस जो है वो कितने एंगल पे है? मान लो पहले वाले के साथ थीटा एंगल पे है, तो दूसरे वाले के साथ भी थीटा एंगल पे हो जाएगा। तो यहां से लाइट क्या आई? आई पहले से पास करके हो गई आई बाय टू, दूसरे से पास करके हो गई I by two cos square theta, तीसरे से पास करके क्या हो गई? I by two cos square theta into cos square theta, क्योंकि सी और बी में भी वही एंगल है। तो ये हो गई आई बाय टू कॉस की पावर फोर थीटा। और इमरजेंट लाइट कितनी दी गई थी? इंटेंसिटी आई बाय थ्री, तो आई बाय थ्री, तो ये हो गया कॉस की power four theta two by three बेटा। तो कॉस थीटा कितना हो गया बच्चों? टू बाय थ्री की पावर वन बाय फोर। हो गया आसानी से solve. Cos theta two by three की पावर वन बाय फोर बच्चों, क्लियर है? Moving toward question number 92। Unpolarized light is incident on a plane glass surface. Angle of incidence so that reflected and refracted rays are perpendicular. किस केस में होता है? Reflected and refracted rays are perpendicular when angle of incidence is equal to angle of a polarization. तो angle of incidence angle of polarization के बराबर है, तो वो कितना होता है बच्चों? म्यू के बराबर। Tan theta is equal to mu. तो सिंपली थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है, अगर आपको ब्रूस्टर्स लॉ याद है तो फटाफट से चिपका सकते हैं। इससे पहले हमने देखा मैल्यूस लॉ, अब ये किसके ऊपर बेस्ड है? Brewster's law. 93, an unpolarized light is beam is incident on the surface at an angle of incidence equal to Brewster angle. Polarizing angle को ही क्या नाम दिया जाता है? Brewster angle. तो इस केस में क्या होता है?
कौन सी लाइट पोलराइज्ड होती है? मैंने थ्योरी बताई थी जब मैंने ये क्वेश्चन स्टार्ट किए थे 83 से शायद, तो मैंने आपको थ्योरी बताई थी ब्रूस्टर लॉ की कि जब हमारे पास angle of incidence is equal to Brewster's angle है, एंगल ऑफ पोलराइजेशन है, तो रिफ्लेक्टेड लाइट प्लेन पोलराइज्ड होती है और रिफ्रैक्टेड लाइट हमारे पास पार्शियली पोलराइज्ड होती है। तो रिफ्लेक्टेड लाइट क्या होगी? Plane polarized. Reflected beam is completely polarized and the refracted beam is partially polarized and both are at right angle to each other. देखिए अगर आपने थ्योरी नहीं भी पढ़ी, जब मिस कर दिया, जब आपको पता नहीं था, तब भी क्वेश्चन इतने अच्छे तरीके से सेट किए गए हैं कि आप उस थ्योरी को भी रिवाइज कर पाए। Question number 94, at what angle of incidence will the light reflected from the glass be completely polarized? कितने एंगल ऑफ इंसिडेंस पे जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो प्लेन पोलराइज्ड होगी? जब tan थीटा क्या होगा? म्यू के बराबर, विच इज 1.5। अब फंस गए, देखो अब फंस गए बेटा। बच्चे कहते हैं सर ये तो एंगल हमें किसी ने नहीं बताया। मेरे पास आते हैं बच्चे, मैंने भी नहीं बताया, कोई टीचर भी नहीं बताता, जो नॉन मेडिकल के बच्चे हैं उनको भी शायद ना पता हो, बट सॉल्व कर सकते हैं। पता नहीं है तो क्या हो गया, दिमाग तो है, कुछ एंगल तो पता है। कौन कौन से? tan 45 कितना होता है? 1। tan 53 कितना होता है? ये तो बताया हुआ है, 4 बाई थ्री, one point three three. tan 60 degree क्या होता है? Root three, one point seven three. मिल गया ना आंसर। 1.5 कहां होगा? 1.33 एंड 1.73 के बीच में। 53 और 60 में देखो जरा कितने ऑप्शंस हैं, एक ही पाएगा भाई। क्वेश्चन सेटर को भी पता है कि इसकी वैल्यू नहीं पता होती और कैलकुलेटर आपके पास है नहीं, तो वो सेट करके देगा कि भाई थोड़ा सा लगाओ और आंसर आ जाएगा। तो एक ही एंगल है 53 और 60 के बीच में, 56.3, खत्म। अरे सर थैंक यू, है ना, बाद में बोल देना, चलो कोई बात नहीं। 95, the refractive index of medium is root three. If the beam of unpolarized light is incident on it, the polarizing angle of medium, the angle of refraction, polarizing angle पे डाला गया है, तो tan I is equal to root three, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना हो गया बच्चों? 60। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पूछा है, स्नेल्स लॉ तो इस पे भी वैलिड है, तो sine 60 mu sine R, sine 60 root three, ये भी रूट थ्री, साइन आर कितना बन जाएगा बच्चों? देखिए थोड़ी सी गड़बड़ हुई है, साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, तो साइन आर क्या हो गया बच्चों? वन बाई टू, आर कितना आ गया है? 30 डिग्री। बात समझ रहे हैं, 30 डिग्री। आगे बढ़ते हैं, question number 96, velocity of light in air is this, that of water is this.
Polarizing angle of incidence, polarizing angle of incidence क्या होता है? म्यू। अब हमें वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है विद रिस्पेक्ट टू एयर। तो वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? Speed in air divide by speed in water. Air में कितनी है? Three into ten raise to power eight. Water में कितनी है? Two point two into ten raise to power eight. ये कट गया। Thirty divide by twenty two, fifteen divide by eleven, one या आ गया फोर थ्री सेवन सिक्स। तो इसके आसपास म्यू की वैल्यू आएगी बेटा। म्यू की वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास? वन पॉइंट थ्री सिक्स। तो टेन आई कितना है? वन पॉइंट थ्री सिक्स। फिर फंस गया सर, इसकी वैल्यू भी नहीं पता। फिर से लिखिए tan forty five one, tan fifty three four by three, one point three three, fifty three से थोड़ा सा ज्यादा क्या है? फिफ्टी थ्री पॉइंट सिक्स सेवन। खत्म हो गया। क्यों टेंशन लेनी है, हो जाता है ऐसे, घबराना नहीं है, बिल्कुल नहीं घबराना है, थोड़ा सा बस सोचना है, आंसर आपको मिल जाएगा। 97, when the angle of incidence is 60 degree on the surface of glass slab, it is found that reflected ray is completely polarized। यानी कि ये हमारे पास फिर से क्या हो गया? tan 60 म्यू, तो म्यू कितना हो गया? Root three. Velocity of light in the glass, mu क्या होता है? C by V root three, तो v कितना आ गया? C by root three. Three into ten raise to power eight divide by root three, कितना बचेगा बच्चों? Root three into ten raise to power eight. छोटे छोटे क्वेश्चन ब्रूस्टर लॉ के ऊपर जनरली कंपटीशन में देखे जाते हैं, क्योंकि कंपटीशन में इतना ज्यादा टाइम नहीं मिलता क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, तो ये क्वेश्चन काफी फेवरेट हो जाते हैं। 98, critical angle of certain medium is this. Critical angle तो theta C equal to sine inverse three by five, sine को इधर ले आओ, sine theta C equal to three by five equal to one by mu, तो म्यू कितना आ गया? Five by three. Polarizing angle क्या होता है? टेन थीटा पी म्यू के बराबर, तो थीटा पी क्या आएगा? Tan inverse five by three. हो गया ना। अगर आपको एंगल पता है, आपने इस तरीके के क्वेश्चन लगा लिए तो पेपर में अटकेंगे नहीं, सौ की स्पीड से फटाफट से सॉल्व करते चले जाएंगे। 99 क्या कहता है? कहता है हमारे पास light is incident on a glass surface at polarizing angle this, angle between the incident ray and refracted ray is. गौर से देखिए, ये है क्वेश्चन थोड़ा सोचने वाला, डायरेक्ट नहीं होगा, कोई फॉर्मूला नहीं लग रहा है, सोचना है। ये इंसिडेंट रे है 57.5 डिग्री पे, तो ये रिफ्लेक्टेड रे होगी, कितने पे होगी? 57.5 पे। रिफ्रैक्टेड रे कहां होगी भाई? अगर ये पोलराइजिंग एंगल के ऊपर फॉल कर रहा है तो रिफ्रैक्टेड और रिफ्लेक्टेड रे क्या होती हैं? परपेंडिकुलर। ओ सर, किस तरीके से ये क्वेश्चन में चीजें यूज करता है आप देख पा रहे हैं। तो बेटा पूछा गया है angle between incident ray and refracted ray, तो क्या होगा? इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे में एंगल क्या होगा बच्चों? ये वाला एंगल होगा। कितना है? 90 प्लस 57.5 प्लस 57.5। ऐड तो आप इसे कर ही लेंगे, 90 प्लस 57 57 115.5 भी था, तो ये क्या बन जाएगा? 205 डिग्री। कितना बन रहा है बच्चों? 205 degree. Question number 100, an optically active compound, ये वही मैल्यूस लॉ वाला ही है जिसमें ये पोलराइज करता है। ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड क्या करता है? जो पोलराइजिंग, पोलराइज्ड लाइट है उसकी डायरेक्शन चेंज करता है। और क्या करता है? जो लाइट की डायरेक्शन है वो ये क्या करता है? सॉरी, लाइट की डायरेक्शन नहीं, वेक्टर की डायरेक्शन को चेंज करता है। जो ऑसिलेशन है वो पहले इधर हो रही थी, पोलराइजर में से पास होके इधर हो रही होंगी, फिर किसी में से पास करेगा तो इधर हो रही होंगी। तो rotate the plane of polarised light, ये काम करता है हमारे पास ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। ओके बच्चों, तो इसके साथ हमारी ये डिस्कशन खत्म होती है और इसी के साथ हमारा ये chapter wave optics from NCERT at your fingertips भी खत्म होता है। उम्मीद है आपने सभी वीडियोस देखी होंगी, सभी क्वेश्चन देखे होंगे और उनके सोल्यूशन आपको समझ में आए होंगे। और हम ये भी आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको कंपटीशन में हेल्प करें और आपका स्कोर काफी अच्छा आए। तो इसी के साथ आज की वीडियो में इतना ही था बच्चों। Thanks for watching. Remember to like, share and subscribe. Keep studying, keep smiling, miles to go.